जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, CISF ASI LDCE exam success channel में आप लोग सभी का मोस्ट वेलकम। आज है आपका CISF head constable ministerial का जो जीके का प्रैक्टिस सेट चल रहा है, इसमें आपका दूसरा प्रैक्टिस सेट है, अर्थात सेट नंबर टू है। इसमें आपको मुश्किल से छः या सात क्वेश्चन रहेगा और उस छः क्वेश्चन आपके लिए लगेगा कि छः या सात क्वेश्चन है, मगर इसी एक क्वेश्चन में आपको कम से कम बीस से पच्चीस क्वेश्चन आपका मतलब कंप्लीट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि एक एक क्वेश्चन को हमने पूरा ब्रीफली इसमें क्या किया है, पूरा ब्रीफली डिस्कस किया है, ठीक है। तो आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। सबसे पहले देखिए इसमें आपको क्या करना है, इस वीडियो को देखने से पहले आप एक पेन और पेपर लेके बैठ जाइए, क्योंकि एक्स्ट्रा जो इन्फॉर्मेशन आपको हम देंगे या जो आपको चीज़ करने के लिए बोलेंगे उस चीज़ आप क्या करिएगा, खुद से थोड़ा मेहनत करिएगा और नोट कर लीजिएगा। क्लास को अच्छा लगने से लाइक शेयर सब्सक्राइब पक्का करिएगा, साथ में कमेंट करिएगा। देखिए अभी आपका छः नंबर क्वेश्चन, अर्थात इससे पहले हमने पांच क्वेश्चन कर चुके हैं, ठीक है। तो छः नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि which is the script of Punjabi language, अर्थात पंजाबी भाषा की लिपि कौन सी है, ठीक है। तो पंजाबी भाषा की जो लिपि है उसको बोलता है गुरुमुखी, ठीक है। अभी आपको क्या करना है, पंजाब का बारे में थोड़ा बहुत इंफॉर्मेशन आपको पता रखना है। जैसे पंजाब क्या है, हमारा एक है स्टेट है, ठीक है। ये स्टेट कहाँ पे है, ये स्टेट जो हमारा है ये आपका जो जम्मू कश्मीर का नीचे पड़ता है, अर्थात दिल्ली का ऊपर में राजस्थान का जो राजस्थान और हरियाणा का सटा हुआ पड़ता है। और ये पंजाब हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि जब इंडिया, जब हमारा फ्रीडम इंडिया को मिला था तब ये पंजाब को दो हिस्सों में बांटा लिया गया था, पूर्वी पश्चिम पंजाब और पश्चिम पंजाब। तो एक पंजाब चला गया पाकिस्तान के हिस्से में, एक पंजाब चला गया आ गया आपका भारत का हिस्से में, ठीक है। अभी पंजाब का बारे में तो आपको थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन दिया, और भी इन्फॉर्मेशन आप नोट कर लीजिए। पंजाब क्या है, ये पंच नदियों का देश माना जाता है पंजाब को। पंजाब में क्या है, जो, जो पंजाब का जो अमृतसर में जो स्वर्ण मंदिर है, वो स्वर्ण मंदिर बहुत मतलब प्रसिद्ध मंदिर है, ठीक है। ये गुरुद्वारा है और ये स्वर्ण का बना हुआ है। इसमें जो एक ऑपरेशन ब्लू स्टार जो इंदिरा गांधी जिस टाइम में जो पीएम थे उसका टाइम में क्या ऑपरेशन ब्लू स्टार कराया गया था, ठीक है। तो ब्लू स्टार जो आपका ऑपरेशन है, ये इसमें क्या है, तो एक मिलिट्री ऑपरेशन है, ठीक है। इसमें आपका पूछा जाता है, तो ये ऑपरेशन कराया गया था मतलब अमृतसर में, जो आतंकवादियों का ऊपर एक हमला हुआ था, उस हमला इसमें करवाया गया था ऑपरेशन, ठीक है। पंजाब का जो कैपिटल है, क्योंकि स्टेट है तो इसका एक कैपिटल या एक राज्य मतलब राज्य का एक राजधानी रहेगा, तो इसका राजधानी है चंडीगढ़। और ये चंडीगढ़ जो है ना, ये चंडीगढ़ क्या है, चंडीगढ़ एक क्या है, चंडीगढ़ एक क्या है? चंडीगढ़ एक आपका ये यूटी है, अर्थात केंद्र शासित प्रदेश है। और ये चंडीगढ़ क्या, चंडीगढ़ हरि, जो हरियाणा का भी ये कैपिटल है, ठीक है। तो जो चंडीगढ़ है दोनों पंजाब और हरियाणा दोनों का कैपिटल है। दूसरा बात, जो चंडीगढ़ में क्या है, एक रॉक गार्डन है, ठीक है। ये रॉक गार्डन बहुत फेमस है, इनको बनाया था नेक चंद सैनी में, सैनी ने बनाया था। बाकी पंजाबियों का जो एक प्रसिद्ध त्यौहार है जिसको बोलता है बैसाखी, तो ये आपका बहुत प्रसिद्ध त्यौहार है, ठीक है। अभी आपको जो हमने बताया कि पंच नदियों का देश, ये पांच नदी कौन कौन है आप बताइएगा। चलिए मैं कुछ बता देता हूँ, शतद्रु, झीलम, ठीक है, बैस, रावी और सतलज, ठीक है। तो ये चीज़ आपको भी क्या है, थोड़ा बहुत मेहनत करना है, थोड़ा सा मेहनत कर लो, गूगल से सर्च कर लोगे तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा, या जो अभी आपके पास किताब है उस किताब से सर्च कर लोगे तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा, ठीक है। अभी सात नंबर क्वेश्चन में हम जाएंगे। सात नंबर क्वेश्चन में देखिए क्या बोल रहा है कि in which state does the sunrise first in India. तो भारत में सबसे पहले सूर्य किस देश में उगता है? तो सबसे पहले आपका तो आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। अभी अरुणाचल प्रदेश क्या है, भारत का एक ये स्टेट है। तो ये सबसे पहले क्या था, जब भारत हमारा स्वाधीन हुआ था तब ये स्टेट नहीं था, तब ये एक यूटी था, ठीक है। अभी ये कब यूटी से कब स्टेट बना इसका बारे में थोड़ा आप सर्च करिएगा। और इसका जो कैपिटल है, कैपिटल है ईटानगर, ठीक है। अभी देखिए आपको हम एक काम दे रहा है, जैसे पंजाब का बारे में बोला तो पंजाब का वर्तमान सीएम कौन है, पंजाब का गवर्नर कौन है, ठीक है, इसका बारे में आप थोड़ा इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करके रखिएगा। सेम आपको अरुणाचल प्रदेश के बारे में बताया, अरुणाचल प्रदेश का जो आपका सीएम कौन है, गवर्नर कौन है। और एक चीज़ है, अरुणाचल प्रदेश का जो हाईकोर्ट है, आपको जानकारी होगा नहीं होगा, ये आपका जो हाईकोर्ट है, जो गोवा गुवाहाटी जो हाईकोर्ट होता है आसाम में, उस गुवाहाटी गुवाहाटी हाईकोर्ट का अंडर में है, ठीक है। तो ये आपको एक क्वेश्चन से बहुत सारा क्वेश्चन आपका इकट्ठा हो गया। अब देखिए आठ नंबर क्वेश्चन क्या है, आठ नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कि insulin is use to treat which diabetes disease, ठीक है। मतलब इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के इलाज के लिए किया जाता है? तो ये डायबिटीज़ या मधुमेह, ठीक है, जिसमें शरीर में शुगर का परिमाण बढ़ जाता है। अर्थात हमारा शरीर में एक इंसुलिन क्या है, एक उत्सेचक है, अर्थात एक हार्मोन है। इसका कमी से क्या होता है, हमारा शरीर में अर्थात ब्लड में क्या होता है, जो न, क्या है कि शुगर का परिमाण बढ़ जाता है। इस कारण से क्या है, आदमी को बहुत ज़्यादा बार पेशाब जाना पड़ता है। और ये एक इनका जो इस, इसी को बोलता है डायबिटीज़, या कोई भी जैसे कोई भी घाव होता है शरीर में वो जल्दी सूखता नहीं है, ठीक है, शुगर के कारण से। अभी एक चीज़ है, देखिए हम लोग जो पेशाब करते हैं, पेशाब का कलर येलो होता है। येलो क्यों होता है, किसका कारण से येलो होता है? पेशाब का येलो होने का कारण सबसे बड़ा है, हमारा पेशाब में एक यूरोक्रोम रहता है। यूरोक्रोम जो होता है, लिख लीजिए यूरोक्रोम, ठीक है, यूरोक्रोम रहता है। इस यूरोक्रोम का कारण हमारा पेशाब का रंग पीला होते हैं, ठीक है।
तो ये हो गया। अभी जब हम ब्लड का बारे में बोले तो आप एक काम करिएगा, ब्लड का बारे में भी थोड़ा बहुत सर्च कर लीजिएगा कि एक सुस्त आदमी का शरीर में कितना ब्लड का ज़रूरत है, ब्लड का पीएच मान कितना है, ब्लड जो तीन टाइप का जो ब्लड होता है, आरबीसी, ठीक है, डब्ल्यूबीसी, ठीक है, जो और, और, और आपका है प्लेटलेट, ये हमारा शरीर में कितना हिस्से में रहता है, आरबीसी का लाइफ पीरियड कितना है, डब्ल्यूबीसी का लाइफ पीरियड कितना है, प्लेटलेट का लाइफ पीरियड कितना है। तो ये सब चीज़ क्या है कि आपको खुद से थोड़ा बहुत तैयार कर लेंगे तो आपको बहुत अच्छा हो जाएगा। उसके साथ साथ में डब्ल्यूबीसी का कमी से क्या होता है, चलिए बता देता हूँ। डब्ल्यूबीसी का कमी, कमी से क्या होता है, आपका शरीर में रोग प्रतिरोध क्षमता नहीं रहता है। आरबीसी का कमी से क्या होता है, शरीर में रक्तकल्पता, जिसका कारण से ब्लड का कमी हो जाता है। प्लेटलेट का कमी से क्या होता है, इसका बारे में आप जानकारी दीजिएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन। अभी देखिए नौ में, नौ नंबर क्वेश्चन क्या है, बोल रहे हैं Bihu, Bihu is the famous festival of which state, मतलब कौन बिहू किस राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है। तो बिहू क्या है कि आसाम राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है, ठीक है। अभी आसाम राज्य का बारे में थोड़ा बहुत पता होना चाहिए कि आसाम आपका एक स्टेट है और ये नॉर्थ ईस्ट का स्टेट जो स्टेट है और ये हिमालय का गोद में बैठा हुआ है। इसका बारे में जानकारी शायद आपको नहीं रहा होगा। असम किस किस स्टेट के साथ अपना सीमा साझा करता है, कोई इंटरनेशनल बाउंड्री के साथ या कोई भी कंट्री के साथ इसका मतलब सीमा साझा होता है नहीं आता है, उसका बारे में भी आप जानकारी लीजिएगा। बांग्लादेश के साथ तो होता है, और किस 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 के साथ होता है इसका बारे में भी जानकारी आप दीजिएगा, ठीक है। असम का जो कैपिटल क्या है, ठीक है, असम का हाई कोर्ट क्या है, इसका बारे में आप जानकारी इकट्ठा करिएगा। चलिए कैपिटल माता देता हूँ जो दिसपुर होता है, ठीक है, ये आपका क्या हो गया, दिसपुर आपका कैपिटल है, ठीक है। उसके बाद आपका जो इसका एच सी जो है, अर्थात जो आ, मतलब हेड आ, क्या नाम है इसका जो हाई कोर्ट है वो आपका गुवाहाटी हाई कोर्ट है, ठीक है। आ, उसके बाद आपका असम का, असम में एक, एक नदी, नदी द्वीप है, ठीक है, जिसको माना जाता है कि आ, मतलब भारत का सबसे बड़ा नदी द्वीप माना जाता है। उसका नाम, उसका नाम क्या है, उसका है, उसका नाम है आपका मजूली द्वीप, ठीक है। चलिए सॉरी, बीच में एक इम्पोर्टेंट कॉल आ गया था, ठीक है। तो आसाम का बारे में जो इन्फॉर्मेशन बताया आप थोड़ा बहुत गूगल से भी सर्च कर लीजिएगा, या आपके पास कोई कॉपी है तो उसमें भी आप थोड़ा बहुत लिख लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि ये नॉर्थ ईस्ट का बहुत इंपॉर्टेंट एक स्टेट है, ठीक है। उसके बाद देखिए दस नंबर, दस नंबर का क्वेश्चन क्या है। दस नंबर का क्वेश्चन है आपका, which vitamin found in abundant in amla, ठीक है, अर्थात कौन सा विटामिन आंवला में प्रचुर मात्रा में पाया जा, मतलब पाया जाता है। तो ये क्या है, विटामिन सी होता है।
तो विटामिन सी का केमिकल नेम क्या है, ठीक है, इसका कमी से क्या होता है, जैसे स्कर्वी रोग होता है, ठीक है। और विटामिन ये पानी में घुलनशील है या जल में घुलनशील है, इसके बारे में पता कर लीजिएगा। दूसरा विटामिन, जो विटामिन जो विटामिन को सबसे पहले किस विज्ञानी, जो फ्रैंक नाम का एक विज्ञानी है, उन्होंने क्या किया था, विटामिन के बारे में सबसे पहले खोज किया था। विटामिन हमारा क्या क्या है, जैसे A B C D K E करके जितना भी विटामिन है, जो विटामिन बी ट्वेल्व में क्या है, विटामिन बी ट्वेल्व में क्या रहता है, ये क्वेश्चन कभी-कभी आता है। तो विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट मिलता है, ठीक है। या किस विटामिन का कमी से क्या रोग होता है, क्या बीमारी होता है, ये सब का बारे में, किस किस सब्जी में कौन सा विटामिन रहते हैं, ठीक है। जैसे इसमें आपको बोला आंवला में है तो विटामिन ए किस में मिलता है, जैसे गाजर में मिलता है, ठीक है। ये सब का बारे में थोड़ा बहुत आपने एक मतलब एक तैयारी करके रखिएगा। इसमें क्या होगा, आप ये सब जिस चीज़ को आपको बता रहा हूँ, इस जब आपने नोट कर रहे हो और बाद में उसको सर्च करके देख लिया, तो आपका मतलब एक महीने का अंदर, एक महीने क्या, आप दस क्लास जब आपका हो जाएगा ना, दस क्लास में देखिएगा आपको कितना इन्फॉर्मेशन इकट्ठा हो गया कि जब हमारा मतलब बाद में जो क्लास आएगा उस क्लास में जो आप अभी से मतलब इसको तैयारी करना शुरू कर दोगे तो आपको आगे आने वाला जो क्लास में ना आपको आंसर देने में कोई दिक्कत ही नहीं होगा, आप खुद से आंसर दे दोगे, ठीक है। और आपका परीक्षा एक एग्जाम के लिए एक अच्छा सा प्रिपरेशन भी बन जाएगा, ठीक है। अभी देखिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या है, बोल रहा है कि in which country was paper invented, अर्थात कौन सा देश में पेपर सबसे पहले आविष्कार किया था, कागज आविष्कार किया था, तो चीन। तो चीन हमारा क्या है, एक प्रतिद्वंदी एक देश है, ठीक है, एक बोल सकता है कि प्रतिवेशी देश भी बोल सकता है। तो चीन हमारा भारत के साथ जो चीन है, चीन के साथ भारत का जो बॉर्डर है, इंटरनेशनल बॉर्डर है, उस बॉर्डर का नाम क्या है, उस बॉर्डर का नाम है मैकमोहन लाइन, ठीक है। उसके बाद क्या है, चीन हमारा किस किस भारत का कौन कौन स्टेट के साथ उसका मतलब ये साझा करता है, मतलब उनका जो टेरिटोरी हमारा भारत के साथ जो साझा करता है, कौन कौन से साझा करता है, तो ये सब का बारे में आप थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन लेके रखिएगा। चीन में क्या है कि इसका कैपिटल क्या है, तो बीजिंग है। चीन का जो रुपया को क्या बोलते हैं, ठीक है, रेनमिनबी, ठीक है, ये इसको बोलते हैं, और क्या एक बोलते हैं उसका बारे में कमेंट करिएगा, ठीक है। तो ये सब क्या है। उसके बाद जैसे हमारा सिक्किम में एक पास है, नाथुला दर्रा है, ये एक पास है जो चीन के साथ हमारा जो संपर्क कनेक्ट करता है। तो ये सब क्या है, ये सबको आपको खुद से थोड़ा बहुत मेहनत करना पड़ेगा। खुद से थोड़ा बहुत मेहनत करोगे तभी पढ़ाई सही ढंग से होता है, क्योंकि देखिए हम तो आपको पढ़ा कर चला जाएंगे और खुद से मेहनत जो करोगे ना, मेरे बोलने से भी खुद से मेहनत करने से उसका नॉलेज अलग से होगा। इसीलिए मैं आपको खुद से कुछ करने के लिए मैं मतलब प्रेरित कर रहा हूँ। तो मेरा ये प्रयास को अच्छा लगने से लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट पक्का करिएगा। तो चलिए, जय हिंद, जय भारत।